ये बच्चे जब बड़े होंगे अपने नातिर पोतियों को राजा रानी की नहीं, काल्पनिक सूपर हीरोज की नहीं, बलकि इन क्षणों की कहानिया सुनाएंगे जब उन्होंने प्रधान मंत्री से हाथ मिलाया था, उन्हें गले लगाया था, कभी-कभी एक शण भी हमारी जिन्दगी वदल देता है और कुछ नया कर गुजरने की प्रेडना से भर देता है, ये वही पल है, और ये बच्चे बड़े होकर यकीनन कुछ बड़ा कर दिखाएंगे, और तिरंगे के रंगों के असली माइनों से जमीनों आसमान के रंग भर देंगे प्रधान मंत्री जितना आनंद बच्चों से मिलने में प्राप्त करते हैं उतना ही आनंद बच्चे उनसे मिलकर अपने लिए उर्जा बटोर कर प्राप्त करते हैं आज के समय में प्रधान मंत्री को इतने निकट से देखना और मिलना एक सपने की तरह लगता है एक समंदर सा लहरा रहा है यहां लालकेले के सामने बच्चों का चटी स्कूलों की साड़े तीन हजार चात्राएं एंची सी के साथ सो केड़ेट्स और पांच हजार चात्र हैं बहुतर विद्यालेयों के सभी मिलना चाहते हैं मानन ये प्रदान मंत्री से कर दॉजोर लिपुट अचिट खूप चीर्ब शोर्ड़ दिण अर्कार्ड़ कर तर्च्ट कर रूंस साजे व्यूर्ड था च्ट्रा कुट्र लिव्यु कर लिजए बच्टू कर बिच्टेश अच जान, और यू आज विद्टीर खूड्यादान, डभे खूट अफूट कत that these young citizens absorb from all around and from adults and leaders that they look up to मानिय प्रधानमंत्री शीनरेंद मोधी को अपने बीच पाकर आज के स्वाधीनता दिवस्वारो में शामिल बच्चे और NCC कैडट्स बेहद प्रसन है उत्साहित है प्रफुलित हो रहे हैं देश के कल की तस्वीर इन बच्चों के लिए मानिय प्रधानमंत्री को अपने बीच पाना एक अविस्मर्णिय और यादगार अवसर है प्रधानमंत्री महोदे ने हमेशा ही भारत की युवाशक्ति को बेहद खास माना है जो देश को आगे ले जाने और भारत की प्रगति की यात्रा में सदैव ही महत्तुपूर्ण भुमिका निभाते रहे हैं भारत युवाओं का देश है और यकीनन ये बच्चे मानिय प्रधानमंत्री के साथ बिताए गए पलों को हमेशा अपनी यादों में संजो कर रखेंगे राष्टियता के रंगों से दमकता हुआ लाल किले के सामने का परिसर और बेहद प्रसंद ये बच्चे मानिय प्रधानमंत्री को अपने बीच पाकर निदा फाजली ने कहा था बच्चों के छोटे हाथों को चान सितारे चूने दो चार किताबें पढ़कर ये भी हम जैसे हो जाएंगे बच्चों के आखों में भविशे के सपने हो और फिर उन्हें साकार करने के अफजर हो तो फिर असंभव क्या है for the nation our future producers protectors and philosophers young excited and eager it's truly a memorable day for them